कि 22 मार को 5 बजे और आभार कैसे व्यक्त करेंगे ताली बजा करके थाली बजा करके गंटी बजा करके हम उनके प्रती अपनी कृतग्यता व्यक्त करें करोना वायरस के पूरी दुनिया में कुल 3 लाग से जादा केसिस हो चुकी हैं और इन में से 99,000 से जादा लोग इससे रिकवर भी कर चुकी हैं मरने वालों की संख्या 14,000 के बार जा चुकी है भारत में 425 केसिस आ चुके हैं करोना वारस के और इन में से 8 लोगों की अभी तक मौत हो चुकी है इसके मतिनजर ही भारत में तकरीबन लॉक्टाउन भी खोशित कर दिया गया है कारण ये है कि जारा से जारा लोग घरों से बाहर ना निकले क्योंकि ये वाइरस एक से द्रूसरे व्यक्ति में बहुत जल्दी शे फैलता है कुछ दिन पहले पियमोदी ने तेश को संभोधित करते हुए जनता कर्फ्यू का एलान किया था और साथ ही शाम पांच बजे काली बजागर उन लोगों का धन्यवाद करने के लिए कहा था जो लोग इस कर्फ्यू में भी काम कर रही हैं 22 मार्च रभी बार को सुबह साथ बजे से रात नव बजे तक सभी देशवाश्यों को जनता कर्फ्यू का पानन करना है इस जनता कर्फ्यू के दर्म्यान कोई भी नागरीक गरों से बाहर न निकले न सडक पे जाए न महले में या सोसाइटी में इकत्ते हो अपने घरों में रहे साथियों पिछले दो मेहनों से लाखों लोग अस्पतालों में एरपोर्ट पर दप्तरों में शहर की गलियों में दिन रात काम में जुटे हुए हैं ऐसे लोगों का आभार व्यक्त करेंगे और आभार कैसे व्यक्त करेंगे ताली बजा करके थाली बजा करके गंटी बजा करके हम उनके प्रती अपनी कृतग्यता व्यक्त करें उनका होसला बढ़ाएं उनको सेल्यूट करें पूरे देश के स्थानिय प्रसासन से भी मेरा आग्रह है कि 22 मार को पांच बजे सायरन की आवाज से इसकी सुचना लोगों तक पहुंचाएं आप सोचेंगे कि मैं तो हेल्दी हूं मुझे क्या फरक पड़ रहा है इतना और मैं एक वैसे भी यंग इनसान हूँ तो मेरे तो मरने के जानते वैसे भी इतने कम है इस वायरस से तो मैं तो बाहर निकल जाता हूं मुझे फरक नहीं पड़ता एक ग्राफ आपको माउंटे इन की तरह दिख रहा है और एक ग्राफ छोटी सी हिल की तरह दिख रहा है अगर आप इन ग्राफ का पीक पॉइंट देखो गे उस पॉइंट ऑफ टाइम पे नंबर ओफ इंफेक्टिड लोग देखो कितने हैं बिना सोशल डिस्टेंसिंग के कही जादा नंबर ओफ इंफ पांच बजे तक मुदी जी की बाप का पालन पूरे देश ने किया लोग घरों में रहे और वाइरस से बच पाई इसलिए चंता कर्फ्यू लगाया गया था पर पांच बजने के बाद ही लोग सड़कों पे आकर थाली पीटने लगे किस दो हूप़ को खिए ने R bạn अ लगे अर्फर one आ कॉए्यू है स्बस्तर कांच बाँ खमा चंन अ पांच लगजा थी किसमार कम भांच DV पांच लगे धिए स्बस्तर कर दू लगे अनौैस टहां वाइरस ना फैले इसलिए पूरे दिन लोग अपने घरों में रहे लेकिन पांच बचते ही सारी मेहनत पर पानी फेर दिया करोना वाइरस से बचने के लिए कैनेडा के पर्धान मंत्री जस्टि टूडो ने एक आर्थिक राहत पैकेज के अलावा बेरोज कारों और चात्रों के लिए भी कई खोशना ही की है का है कि पांवा और शोब्विया ग्या प। एकाउल की जराओन विए आनाई पी गरानाा। एह स MONT वा रांग बच्ट ओा खो एकान वड़ीन के लाखूफ ही एपर आडीन वे का प्यादेदान ही कापच ही स्वित गप बचल्ट एकान भांबादनॉ काली ऑनी कर्णती common ते閹 Dualा के 3 Dip니 ररु के निलें WiFi bardziej सूफ अआयोów F that's more than 3% of our economy if you fall ill or have to self-isolated but you don't qualify for EI or have access to sick leave we'll be putting money in your pocket every two weeks if you have kids we're boosting the Canada child benefit if you get the GST credit we are boosting that too and if you're an employer of a small business who is worried about paying staff we'll give you a temporary wage subsidy to keep people on the payroll जिन्गापुर के परधानमत्री ली हिसीन लॉंग ने करोना वारस से लड़ने के लिए आर्थिक पैकेज अनाउंस किया है जिसे लोगों को आर्थिक दिकत ना आए Our economy is taking a big hit. That's why we did the $4 billion support and stabilisation package in the budget last month, to help businesses, workers and households, tied over the immediate period. This has helped. But with things still unfolding, we knew we might have to do more. The situation is especially serious for some sectors, hotels, aviation, hospitality and freelancers in the gig economy. But nobody has been spared. Everyone feels the impact to different degrees. So the government is working on a second package of measures. We will help our companies with their costs and cash flow to keep them afloat through the storm. We will help our workers keep their jobs and retrain during their downtime, so that when things return to normal, our workers will be the first out of the gate and immediately productive. And we will give those who are retrenched and unemployed, as well as their families, an extra helping hand to see through this difficult period. और दूसरी और हमारे देश के महान पर्धानमंत्री मोती जी ने अभी तक सिर्फ जनता कर्फ्यूक एलान किया है और जनता को मूरक समझते हुए. पांच बजे के बाद ताली बजाने को कहा है. 22 मार्च रभी बार को सुबे साथ बजे से रात नव बजे तक सभी देश वास्यों को जनता कर्फ्यूका पानन करना है. और आभार कैसे ब्यक्त करेंगे? ताली बजा करके, थाली बजा करके, गंटी बजा करके हम उनके प्रती अपनी कृतग्यता ब्यक्त करें. वही दूसरी और कई राज सरकारे इस वाइरस से निपटने के लिए ठोस कदम उठा रही है. केरला सरकार ने करोना वाइरस को लेकर स्पेशल पैकेज अनाउंस किया है, जिसकी जानकारी पिनारेई विजेयन ने अपने ट्विटर पर दी है. इस पैकेज में 20,000 करोड रखे गए हैं वाइरस से लड़ने के लिए. और दो महीने की वेलफेर पेंशन भी अडवांस में देगी केरला सरकार. वही यूपी के मुखमद्री योगिय दित्यनाथ ने भी परदेश में 35,000,000 तेहारी मज़दूरों को वे अन्य लोगों को 1,000 रुपए के भत्ता देने का एलान किया है. वही पंजाब में भी मुखमद्री, कैप्टन अमरेंदर सिंग ने भी राज्य में सभी कॉंस्ट्रक्शन वर्कर्स के लिए 3,000 रुपए के तटकाल रहत की खोशना की है. राज्य सरकारें अपने स्थर्ड पर लगतार लोगों को करोना से बचानी की कोशिश में जूटी हुई है और केंदर की सरकार ने अभी तक कोई आर्थिक घोशना नहीं की है. परधान मंत्री मुदी को बाकी देशों से सीख लेकर जल्दी कुछ कड़े कदम उठाने चाहिए ताकि इस वाइरस को ज़्यादा फैलने से रूका जा सके और देश की आथिक स्थितिकों भी बचाया जा सके.